हेलो एवरीवन, कैसे आप सब लोग? उम्मीद कर रही हूँ पढ़ाई जोरों से चल रही है, एग्जाम डेट नियर है, स्पीड थोड़ी पकड़ ली होगी। मैं आपके साथ मीनू ठाकुर, आपकी एजुकेटर बनी रहूंगी इस पूरे सेशन में। आप सभी का स्वागत है इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म teaching wallah पे। ठीक है, अभी हमने बहुत सारे मैक्रो economics के टॉपिक्स डिस्कस किए हैं इंडियन इकोनॉमी के, जिसमें हमने इन्फ्लेशन देखा, राष्ट्रीय आय नेशनल इनकम देखा, मनी एंड बैंकिंग देखा, ऐसे छोटे छोटे और बड़े बड़े चैप्टर्स भी देखे। उसके अंदर हर कंसेप्ट को समझा, हर कंसेप्ट से रिलेटेड जितने आपके एमसीक्यूज थे कोशिश की गई कि मैक्सिमम एड्रेस कर दूं। इसी बीच में एक ऐसा छोटा सा टॉपिक आता है, लेकिन वो ऐसा छोटा टॉपिक है जो सोशो इकोनॉमिकली आपके लिए सबसे ज़्यादा एक आम, अगर हम आम जो चर्या देखें, डे टू डे लाइफ देखते हैं, उसके लिए सबसे बड़ा और सबसे सीरियस टॉपिक चलता है बेरोजगारी। ये बेरोजगारी की जो समस्या है, अगर हम BPSC की बात करें, bpsc TRE 2 जो फेज, सेकंड फेज जो होने जा रहा है, उसके पीछे जो चीफ मिनिस्टर है बिहार के, उनका सबसे पहला प्रण यही था, बजट में उन्होंने यही अनाउंस किया था, अप्रॉक्स दस हजार, दस हजार जो है आपकी वैकेंसी जल्द से जल्द, आगे का लंबा फेस है, दस लाख तक का भी सोचा है, लेकिन जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी क्या नियुक्ति देंगे, एम्प्लॉयमेंट जारी करेंगे बिहार राज्य में। ठीक है, और उसी को ध्यान में रखते हुए ये एक बहुत ही उम्दा इनिशिएटिव लिया गया। ऐसा एग्जाम, ऐसी जल्दी जो भर्ती हो रही है वो किसी और राज्य में अभी तक देखने को नहीं मिली है, तो ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है, बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। तो उससे ही रिलेट करते हुए आपका एक टॉपिक निकल के आता है, वो है आपका unemployment. ठीक है, unemployment जो आपका बेरोजगारी है, उस बेरोजगारी की समस्या से भी क्वेश्चन बनते हैं। देखो, मैक्रो इकोनॉमिक जो है, इंडियन जो इकोनॉमी है, भारत की जो अर्थव्यवस्था है, उसमें जितने भी ऐसे टॉपिक्स, वो सारे टॉपिक्स आपको पढ़ना है जो आप डे टू डे फेस कर रहे हो, वो सारे चैलेंजेस, वो सारी प्रॉब्लम्स, चाहे वो आपकी ग्रोथ से रिलेटेड है, चाहे वो आपकी गरीबी से है, बेरोजगारी से है, आपकी मुद्रा से है, महंगाई से है, ये सारे टॉपिक्स चर्चा में है। और इन टॉपिक्स को समझने में उतना ही इंटरेस्ट आता है क्योंकि ये हम डेली फेस कर रहे हैं। अब बात आती है बेरोजगारी। भारत एक ऐसा देश है जो पूरे वर्ल्ड में अगर कहे तो फास्टेस्ट प्रोग्रेस जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो दर्ज कर रहा है। चाइना को भी सरपास कर चुका है in terms of population April 2023 में। अगर यूनाइटेड नेशंस की का आंकड़ा देखते हैं, उसकी रेफरेंस लेके चलते हैं, तो भारत पॉपुलेशन में पार कर चुका है। वहीं पे जो जीडीपी की ग्रोथ की हम बात करें तो वहां पे कहा जा रहा है कि आने वाले पांच साल में भी भारत चाइना को भी सरपास कर जाएगा in terms of GDP growth. In terms of GDP growth वो यूएसए को भी पार कर जाएगा। जहां पे ग्रोथ की इतनी बात हो रही है, सकल घरेलू उत्पाद की उम्मीद की जा रही है अप्रॉक्स छह परसेंट आपका बढ़ेगा, सेवन परसेंट ग्रोथ होगा। वहीं पे बेरोजगारी समस्या उतनी ही संगीन बनी हुई है। मैं बता दूं कि हाल ही में एक डेटा आया है, उस डेटा के अनुसार अगर हम देखते हैं, उस डेटा के अनुसार हमारे भारत में जो गरीबी है, उसके चलते जो बेरोजगारी है, क्योंकि बेरोजगारी के चलते क्या आती है, गरीबी। तो एक centre for monitoring India economy limited है, इस सेंटर ने डेटा प्रस्तुत किया है। उस डेटा के अकॉर्डिंग ये आया है कि जो बेरोजगारी आपकी समस्या है वो 7.09% से बढ़ से बढ़कर 10.05% दर्ज हुई है। यानी जो बेरोजगारी थी वो आपकी सितंबर में जो unemployment रेट था वो दर्ज कितना हुआ था, 7.09%। और अगर हम हाल ही का देखें, अक्टूबर का डेटा देखें, ये नवंबर चल रहा है, अभी हाल ही में आया है, उस डेटा के अनुसार हमारा unemployment रेट ओवरऑल बढ़ चुका है। अगर हम इसको दो कैटेगरी में बांट बांट के देखें, एक रूरल एरिया का देखें और अर्बन एरिया का देखें, तो रूरल एरिया का भी आपका कितना दर्ज हुआ है, रूरल एरिया का देखें तो 10.82% from 6.2%, while the urban rate is slightly to 8.44%। मतलब कि इतनी ग्रोथ होने के बाद बेरोजगारी समस्या तो होनी ही नहीं चाहिए थी, लेकिन बेरोजगारी समस्या है, बेरोजगारी जो दर है वो लगातार बढ़ रही है। तो इस ये बढ़ क्यों रही है, ये कौन से प्रकार है, इनके पीछे कारण क्या है? क्योंकि इसका सबसे बड़ा प्रभाव जो है वो पूरी जनता पे पड़ेगा, इससे गरीबी आएगी, तो फिर देश की ग्रोथ कैसे होगी? एक तरफ हम आंकड़ों की बात करें, वही बात आ जाती है। अब यहाँ पे दो कंसेप्ट निकल के आते हैं, एक है आपका ग्रोथ, दूसरा है आपका इकोनॉमिक ग्रोथ, एक टर्म निकल गया, दूसरा आपका है इकोनॉमिक डेवलपमेंट। यानी कि एक आपका आर्थिक ग्रोथ है और एक आपका क्या है, इकोनॉमिक आर्थिक विकास है। तो विकास एक ब्रॉडर कंसेप्ट है जिसके अंदर सिर्फ क्वांटिटेटिव लाइफ ही नहीं, क्वालिटेटिव भी आती है। और बेरोजगारी तो एक ऐसी समस्या है जो भाई क्वालिटेटिव लाइफ को भी बर्बाद करता है और क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव कैसे, अगर बेरोजगारी निरंतर बनी रही तो भाई लोगों के पास पैसा ही नहीं होगा, परचेजिंग पावर ही नहीं होगी कुछ भी सामान खरीदने की, तो अल्टीमेट टोटल जीडीपी जो है उसको ये इम्पैक्ट करेगा बैडली। अब हम कह रहे हैं कि क्वालिटेटिव, क्वालिटेटिव कैसे है, बेरोजगारी निरंतर बने रहने से क्या हो सकता है, गरीबी। अगर गरीबी हो जाएगी तो भूखमरी होगी, और अगर इंसान अपनी बेसिक नीड्स को ही नहीं पूरा कर पाएगा तो ग्रोथ तो बहुत दूर की बात हो गई, वो भी नहीं हो पाएगी। तो ये जो बेरोजगारी की समस्या है ये उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितने की आपकी महँगाई दर को आंकना, महँगाई दर को रिड्यूस करना, ठीक है, इसे इग्नोर नहीं किया जा सक, जा सकता। अब आप बात सोचें कि BPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से unemployment का रेशियो या फिर उसके रिलेटेड एमसीक्यूज कैसे पूछे जा सकते हैं। देखिए, ये सिर्फ देश का ही नहीं निकाला है, ये डेटा स्टेट वाइज भी प्रस्तुत हुआ है। और अगर हम स्टेट वाइज देखें तो उसमें सबसे ज्यादा जो टॉप पे रहे हैं, जहाँ पे सबसे ज्यादा बेरोजगारी की समस्या, बेरोजगारी दर जो है वो दर्ज की गई है, वो आपका हरियाणा है, राजस्थान है और बिहार भी है। टॉप वन पे नहीं है लेकिन बिहार है। तो बिहार से पूछ सकता है कि बिहार का जो unemployment रेट है वो कितना है, अप्रॉक्स 19% है, ये दर्ज किया है। इसी को ध्यान में रखते हुए ये इतनी नियुक्तियां निकाली जा रही है। क्यों निकाली जा रही है? ताकि बेरोजगारी की समस्या को दूर किया जाए। किसी भी राज्य की, पूरे देश की जो कंसर्न सरकार होती है, उनका सबसे पहला जो गोल होता है वो यही होता है, रोजगार उत्पन्न करना। इसीलिए जब भी इलेक्शंस हो रहे होते हैं या फिर बाकी जितनी भी चुनाव लड़ रहे हैं या कोई भी कॉन्फ्रेंस है, उसमें सबसे पहला जो कमिटमेंट होता है सरकार का वो होता है रोजगार उत्पन्न करना, बेरोजगारी की समस्या को दूर करना। ठीक है, अब हम आते हैं बेरोजगारी में जब हम चलते हैं तो कुछ टर्म्स हमें देखने को मिलती है, वो टर्म से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है या फिर आपको एक जनरली, एक जनरल लेवल पे वो पता होना चाहिए, जैसे कि आपका लेबर फोर्स, वर्क फोर्स और लेबर सप्लाई, ये तीन शब्द हैं, तीनों का मीनिंग अलग-अलग है। लेबर फोर्स की बात करें, लेबर फोर्स क्या होता है, हमेशा चर्चा में रहता है, न्यूज़पेपर में रहता है। लेबर फोर्स वो होता है कि जितने लोग काम कर रहे हैं प्लस वो लोग जो काम करना चाहते हैं लेकिन उनके हाथ में जॉब नहीं है, वो लेबर फोर्स है। जैसे अगर हमारे देश की अगर पॉपुलेशन लिया जाए, लार्जेस्ट पॉपुलेशन है पूरे वर्ल्ड पॉपुलेशन में अप्रॉक्स 17.5% जो है उसका कंट्रीब्यूशन कर रहा है, तो इतनी जनता जो है क्या ये काम करने लायक है? सारी जनता नहीं, इसमें कुछ डिपेंडेंट लोग भी है, बच्चे तो आएंगे नहीं, बूढ़े बुजुर्ग भी नहीं आएंगे, तो एक एज फैक्टर है वो आपका पंद्रह, पंद्रह साल से लेकर आपके 65। अब देखो 14 वर्ष तक तो चाइल्ड लेबर हो गया है ना, वो तो कानून में आता है, गैर कानूनी है। उससे 15 साल से ऊपर लेके 65 एज, ये जो एज ग्रुप है 65 भी होता है, 60 भी होता है, दोनों कंसिडर कर सकते हो। इस एज ग्रुप के जितने लोग हैं वो आपके एम्प्लॉय, उनको एम्प्लॉयमेंट मिलना चाहिए, ना इस एज से ऊपर ना इस एज से नीचे। तो ये जो रेशियो है पूरी टोटल पॉपुलेशन जो है उसमें जितना इसका पार्ट है, जितना कंट्रीब्यूशन है उस पार्ट में वो आपका क्या है, लेबर फोर्स। लेबर फोर्स यानी कि वो लोग जो काम करने एलिजिबल है, जो काम करना चाहते हैं, प्लस जिनके पास काम नहीं है, पर वो आपकी लेबर फोर्स हो गई। दूसरा आता है वर्क फोर्स। वर्क फोर्स वो लोग होते हैं जिनके पास एक्चुअल काम है, अगर मान लो आपके पास 50 लाख है, 50 लाख लोग आपके लेबर फोर्स है, वो लोग जो नौकरी कर रहे हैं और वो लोग जो जो करना चाहते हैं बट नौकरी नहीं है। वर्क फोर्स वो होगी जैसे इसमें 25 लाख काम कर रहे हैं, तो 25 लाख जो काम कर रहे हैं वो आपका वर्क फोर्स वर्क फोर्स हुआ। तो बाकी के बच्चे, बाकी के जो बच्चे हैं वो क्या हुए? बेरोजगार। तीसरा टर्म निकल के आता है लेबर सप्लाई। लेबर सप्लाई का मतलब ये होता है जितनी भी आपकी वर्क फोर्स है, जिस रेट पे, जिस मिनिमम वेजेस के, क्योंकि इन्हें क्या मिलती है? मजदूरी। मैं बता दूं कि भारत में जो सेक्टर है जहां पे ये लोग काम कर रहे हैं, उस सेक्टर का सबसे बड़ा जो कंट्रीब्यूशन है वो है आपका इनफॉर्मल सेक्टर। दो ही तरह के सेक्टर्स हैं, एक आपका ऑर्गेनाइज्ड कह लो, एक आपका नॉन ऑर्गेनाइज्ड कह लो, या फिर अनऑर्गेनाइज्ड। इनफॉर्मल सेक्टर मतलब अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर, ये वो सेक्टर है, ये वो कंपनीज है जिसका रजिस्ट्रेशन किसी भी मंत्रालय में नहीं है, ठीक है। जब इसी का रजिस्ट्रेशन नहीं है तो इसमें जितने भी लेबर काम कर रहे होंगे, जाहिर सी बात है वो डेली वेजेस पे काम कर रहे होंगे, मजदूरी पे काम कर रहे होंगे, कॉन्ट्रैक्ट लेवल पे काम कर रहे होंगे, क्योंकि अगर वो परमानेंट होंगे तो उन्हें सारे बेनिफिट्स दिए जाएंगे। ट्रेड यूनियन जो है आपके ट्रेड एक्ट के तहत बहुत सारे एक्ट्स हैं, सोशल मेजरमेंट एक्ट्स हैं जो सरकार ने बनाया है, उन वर्कर्स के लिए बनाया है जो काम कर रहे हैं। लेकिन अगर वो फिक्स्ड परमानेंट में आ जाएंगे तो वही बहुत सारे एक्ट के तहत उन्हें बेनिफिट्स दिए जाएंगे। उनका मैटरनिटी लीव भी होगा, विमेन का मैटरनिटी लीव होगा, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस होगा, मेडिकल बेनिफिट्स होगा, बहुत सारे ऐसे तमाम बेनिफिट्स हैं जो दिए जाएंगे। इसी चीज से बचने के लिए कंपनीज क्या करती है, कॉन्ट्रैक्ट डेली वेजेस पे रखती है, जिससे कि कंपनी का खर्चा कम हो सके। तो ऐसा जो ऐसा जो क्राइटेरिया है, ऐसा जो सेक्टर है, वो आपके भारत में अगर कंट्रीब्यूशन इकोनॉमी की बात करें तो आपका इनफॉर्मल सेक्टर है जो 85% कंट्रीब्यूट करता है। इस 85% अनऑर्गेनाइज सेक्टर में नंबर ऑफ पीपल वर्किंग है, ठीक है। दूसरी तरफ आपका आता है ऑर्गेनाइज सेक्टर। तो यहाँ पे जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है, यहाँ पे लेबर सप्लाई का मतलब है जितनी भी लेबर जिस रेट पे, जिस मिनिमम वेजेस रेट पे काम कर रही है, वो अपना सप्लाई दे रही है, यानी लेबर अपनी सर्विस प्रोवाइड कर रही है कंपनी को, और वो तय कर लेती है कि इस रेट पे वो काम करेगी, इस रेट पे नहीं करेगी। जिस रेट पे वो रेडी होती है उस रेट पे वो अगर अपनी सप्लाई दे रही है, दैट बिकम्स और that known as labour supply. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बेरोजगारी, बेरोजगारी आखिर होती क्या है? क्या वो लोग जो काम, जिनके पास काम नहीं है वो बेरोजगार है?
नहीं, वहां पे भी डिफरेंस है। एक बेरोजगार वो होता है जैसे कि एक इंसान है, वो कह रहा है मैं बेरोजगार हूँ, लेकिन हो सकता है उसके पास काम आया हो। जैसे कि आप आ, कभी ट्रांसपोर्ट करते हैं, रिक्शे वाले के पास जाते हैं, उसे कहते हैं भैया काम बीस रुपए ले ले और मुझे यहाँ तक छोड़ दे। वो मना कर देता है कि नहीं भाई मैं बीस रुपए में रेडी नहीं हूँ, मैं नहीं लेके जाऊंगा। दूसरी तरफ एक आदमी वो है जो बीस रुपए में भी रेडी है। तो दोनों में डिफरेंस क्या हुआ? पहला वाला बेरोजगार नहीं, बेरोजगार वो होता है जो एक्चुअल में काम ढूंढ रहा था, जो काम करना चाहता है, लेकिन उसके पास काम नहीं है। वो पहला वाला रिक्शे वाला बेरोजगार नहीं है भाई, क्योंकि वो बेरोजगार था, उसके पास आप गए, आपने बोला बीस रुपए ले लो और मुझे छोड़ दो, वो रेडी नहीं हुआ। तो बेरोजगारी के लिए दो कंडीशन होना जरूरी है। रोजगार के लिए अगर देखा जाए तो रोजगार में एक वो लोग होते हैं जो काम करना चाहते हैं, एलिजिबल है और विलिंगली वो काम करना चाहते हैं एट एनी कॉस्ट। तो बेरोजगारी का मतलब यह है, ये उस व्यक्ति को कहा जाता है जो कि बाजार में प्रचलित मजदूरी दर पर काम तो करना चाहता है लेकिन उस पे काम नहीं है। जो मजदूरी, जो रेट है, जो भी उसको ऑफर दिया गया है उस पे वो काम कर रहा है। अगर वो नहीं काम कर रहा है तो भाई वो बेरोजगार है, ठीक है। उसके पास ऑफर आया था, उसने ऑफर नहीं लिया। बेरोजगारी की परिभाषा हर देश में अलग अलग है। यूएसए में यानी कि वेस्टर्न, अगर आप डेवलप्ड नेशंस देखोगे वहां अलग है, भारत जैसे देशों में, विकसित जैसे देशों में देखोगे तो वहां पे अलग परिभाषा है, ठीक है। जैसे कि बेरोजगारी की परिभाषा हर देश में अलग अलग होती है। जैसे अमेरिका में यदि किसी व्यक्ति को उसकी क्वालिफिकेशन के हिसाब से नौकरी नहीं मिलती है तो उसे बेरोजगार माना जाता है। भारत में ऐसा नहीं है। भारत में बेरोजगार वो है कि भैया जिसको काम ऑफर किया गया, भले ही वो उसकी क्वालिफिकेशन के नीचे था, अंडर क्वालिफिकेशन था, भले ही उसकी जो सैलरी वो जो डिजर्व करता है उससे कम मिल रहा था, लेकिन उसने नहीं एक्सेप्ट किया, मतलब वो बेरोजगार नहीं है। बेरोजगार वो है जिस जो करना चाहता है, हर किसी रेट पे काम करना चाहता है, बट उसको मिल नहीं रहा है, ठीक है। लेकिन अमेरिका में ये कंसेप्ट अलग हो जाता है, अलग इस कंटेक्स्ट में होता है कि क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग अगर उसे काम नहीं मिलता है तो वो अनएम्प्लॉयड है। बेरोजगारी के प्रकार, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हमें सिर्फ क्वेश्चंस को टारगेट करना है क्योंकि एग्जाम डेट हमारी बहुत नियर है, टाइम नहीं बचा है। तो यहाँ पे देखो कि भाई अगर प्रकार में जाते हैं, इसके टाइप्स में जाते हैं, वही टाइप से ही क्वेश्चन बन सकता है। या तो आपको दो, दो तरह के क्वेश्चन बनेंगे, या तो बेरोजगारी के प्रकार से क्वेश्चन पूछ लेगा, या फिर आपके इसके आंकड़े जो है उससे जो जो रिसेंट आंकड़ा है, जो रिसेंट दर है उससे पूछ लेगा। बिहार से Unemployment जो बिहार पे उसका क्या स्टेटस है वहां से क्वेश्चन पूछ लेगा, ठीक है। यहीं से पूछ सकता है इस छोटे से टॉपिक से।
पहला प्रकार आता है सीजनल Unemployment, यानी कि एक ऐसा बेरोजगारी जो मौसमी है, वो मौसम पे डिपेंड करती है। जैसे कि इसका एग्जाम्पल भी लें तो बड़ा आसानी से समझा जाएगा। दिवाली है, पटाखे जलाते हैं सब लोग, तो कुछ ऐसे वर्कर्स हैं जो पटाखे बनाते हैं। अब उनके पास कला ही ये है, स्किल उनके ये है कि वो पटाखे बनाएंगे, उनके पास और कोई स्किल है ही नहीं। यानी दिवाली के सीजन में एक ये भी है, दिवाली का जब सीजन चलेगा तो वो उनको एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। जैसे जैसे फेस्टिव सीजन खत्म हो जाएगा तो वो क्या हो जाएंगे, अनएम्प्लॉयड हो जाएंगे। ठीक है, एक तो ये हो गया आपका। इस प्रकार की बेरोजगारी कृषि क्षेत्र, कृषि में भी देखी जाती है। जैसे विंटर का सीजन आता है, जो लोगों के पास सीड्स है, जो उस पर्टिकुलर मौसम में जो अपना खेती बाड़ी करते हैं, उस उस समय तो उनका रोजगार रहेगा, लेकिन बाकी के समय में, बाकी के समय में वो बेरोजगार है। ठीक है, एक ये भी, इसको भी सीजनल कह देंगे, उसको भी सीजनल बोल देंगे, जो मैं एग्जांपल दिया मैंने आपको। दूसरा प्रकार आता है प्रच्छन्न बेरोजगारी, डिसगाइज्ड Unemployment. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। ये एक ऐसा प्रकार है जहां से आपके छोटे से छोटे एग्जाम में, बड़े से बड़े एग्जाम में घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ लेता है। कैसे देखो, ये एक ऐसी बेरोजगारी है जो ज्यादातर आपके कृषि क्षेत्र में पाई जाती है। एक ऐसा काम है जिसे करने, जिसमें सिर्फ लगने की, यानी कि उस कार्य को पूरा करने में सिर्फ एक इंसान काफी है, लेकिन लगे हुए कितने हैं, पांच। यानी एक जने का काम पांच लोग मिलकर कर रहे हैं, तो बाकी के जो चार लोग हैं वो कैसे है, हिडन अनएम्प्लॉयड है, वो दिख दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन वो एक्चुअली बेरोजगार है। ये सबसे ज्यादा जो बेरोजगारी है ये कहाँ देखने को मिलती है, कृषि क्षेत्र में। कृषि क्षेत्र में क्या होता है, कृषि में आप देखते हो ना कि जब उस कटाई आती है, जब हार्वेस्टिंग का सीजन आता है, तो भाई कल्टीवेशन या इसमें ना बहुत सारे पूरा परिवार लग जाता है, एक ही काम को पूरा परिवार कर रहा होता है। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि एक काम को सिर्फ दो लोग मिलके कर सकते थे, लेकिन चारों लग गए समय बचाने के लिए, या कोई भी आप ले लो, एग्जाम्पल ले लो, कोई भी रेफरेंस ले सकते हो, लेकिन उस काम में जो चार लोग लगे हैं तो बाकी के जो दो लोग हैं वो अनएम्प्लॉयड है। वो दो लोगों की एक्स्ट्रा जो दो लोग लगे हैं उनकी जो प्रोडक्टिविटी है वो कैसी है, वो जीरो है। दो क्या हुए, मार्जिनल हुआ, मार्जिनल प्रोडक्टिविटी जीरो है। क्यों जीरो है? क्योंकि उसमें उनका यूज उतना ही नहीं है। दो लोग का सिर्फ काम था जिसे चार लोगों ने किया। इसीलिए यहाँ पे लिखा भी है कि प्रच्छन्न बेरोजगारी उस बेरोजगारी को कहा जाता है जिसमें कुछ लोगों की उत्पादकता शून्य होती है। यहाँ से प्रश्न पूछ देता है, बताऊंगी आगे दिखाऊंगी एमसीक्यू में। यदि इन लोगों को उस काम से हटा दिया जाए तो भी उत्पादन में कोई अंतर नहीं आएगा। इसका मतलब यह है कि उनकी प्रोडक्टिविटी जीरो है, उनके होने ना होने से प्रोडक्शन स्केल में कोई भी अंतर नहीं है।
नेक्स्ट है आपकी संरचनात्मक बेरोजगारी। भारत में ये बेरोजगारी बहुत पाई जाती है, स्ट्रक्चरल Unemployment. ये एक ऐसी बेरोजगारी है जो लॉन्ग टर्म पॉलिसी में जो चेंजेस लाया जाता है उसके उसके रिजल्ट, उसके चलते ये बेरोजगारी पाई जाती है। जैसे सरकार ने कोई नीति ला दी, कोई लॉ में चेंज कर दिया, जैसे कि आपका जीएसटी आया, जीएसटी से जो लघु उद्योग थे, जो छोटी छोटी इकाइयां थी, जो दुकानदार थे, उन पे बहुत मार पड़ी थी। नोटबंदी जब हुई थी तो कितने ऐसे लोग थे रोजमर्रा के जो छोटे छोटे व्यापार थे, उन पे बहुत बैडली इंपैक्ट पड़ा था। तो क्या हुआ था, स्ट्रक्चरल चेंज। ये एक ऐसी संरचनात्मक बेरोजगारी होती है या तब देखी जाती है जब बाजार में दीर्घकालिक स्थितियों में बदलाव आता है, लॉन्ग टर्म पॉलिसी में चेंज आता है। जब भी कोई कानून, जब भी कोई रणनीति, जब भी कोई स्ट्रक्चरल चेंज होगा पॉलिसी में, संगठन में, तो ये बेरोजगारी उत्पन्न होगी। नेक्स्ट है साइक्लिकल Unemployment. जब अर्थव्यवस्था में समृद्धि का दौर होता है तो उत्पादन बढ़ता है, रोजगार के नए अवसर पैदा होते हैं। देखो ये जो साइक्लिकल है ना, ये ट्रेड साइकिल से है। जब बिजनेस का, जब व्यापार बढ़ रहा होता है तो बहुत रफ्तार से बढ़ता है, उत्पादन बढ़ता है। हमने उत्पादन पढ़ा था, टोटल प्रोडक्ट, कुल उत्पादन स्केल भी पढ़ा है, एवरेज उत्पादन माइक्रो Economics में बढ़ा है। तो जब बिजनेस स्टार्ट होता है, स्टार्टिंग के फेस में रफ्तार से उत्पादन बढ़ता है तो रफ्तार से रोजगार भी उत्पन्न होते हैं। लेकिन कैसा था ट्रेड साइकिल, क्या कैसे होता है, बढ़ेगा फिर स्टेगनेंट होगा फिर गिरेगा, यही होता है आपका। तो बिजनेस जो ट्रेड साइकिल है वो साइकिल के दौरान जब एक ऐसा पॉइंट आता है स्टेगनेंट के बाद जब वो डिक्रीज होने लगता है, डिक्लाइन होने लगता है, कहते हैं ना व्यापार मंदा हो गया, ठंडा हो गया, तो जब व्यापार नीचे तरफ जाता है, उस लॉस में जब जाने लगता है, तो कंपनी क्या करती है, कंपनी छटनी करने लगती है, ले ऑफ करती है, उस टाइम नौक, नौकरी से निकाल देती है। तो वो उस समय में जो पीरियड में आपकी बेरोजगारी उत्पन्न हो रही है वो साइक्लिकल Unemployment है। इसी में लिखा गया है एक ऐसा उत्पादन, जब उत्पादन बढ़ता है तो रोजगार बढ़ेगा। जब अर्थव्यवस्था में मंदी आती है, उत्पादन गिर गया है, उसके पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं। हो सकता है अब जैसे कि कोविड आने से पहले उत्पादन बढ़ा था, बहुत सारे रोजगार हुए थे, बहुत सारी नौकरी मिली थी, लेकिन मंदी के कोविड में लॉकडाउन पीरियड हुआ, सब लोग अपने घर में हो गए, मार्केट काफी हद तक बंद रही, तो उस वक्त ऑनलाइन का जमाना बहुत ज्यादा चला, जो आज भी चल रहा है। ऑनलाइन कब ज्यादा बूम किया था वो किस पीरियड में, लॉकडाउन में हर सामान ऑनलाइन खरीदने लगे। तो किस किस पे ज्यादा मार पड़ी, छोटी छोटी दुकानों पे। अब सोचो छोटी छोटी दुकानों पे जो व्यापार पहुंचा होगा, जो उत्पादन स्केल बढ़ा होगा, जो वर्कर्स लगे होंगे, जो डेली वेजेस पे लगे होंगे, वो सब छटनी हो गया होगा, क्योंकि उनका माल कोई खरीद ही नहीं रहा। हर लोग, हर व्यक्ति क्या खरीद रहे थे, ऑनलाइन खरीद रहे थे प्रोडक्ट्स, ऑनलाइन सर्विस ले रहे थे। तो उस वक्त जो है वो साइक्लिकल एम्प्लॉयमेंट देखने को मिला, क्योंकि उत्पादन गिरा था, कई कंपनीज का प्रोडक्शन बहुत नीचे चला गया था लॉकडाउन की वजह से, जिसकी वजह से काफी लोगों का ले ऑफ हुआ और बेरोजगारी उत्पन्न हुई। तो बेरोजगारी जब इस समस्या से उत्पन्न होती है तो ऐसी बेरोजगारी को चक्रीय बेरोजगारी कहते हैं, जिसका सीधा लेना देना होता है बिजनेस साइकिल से, ट्रेड के साइकिल से। नेक्स्ट है फ्रिक्शनल Unemployment. फ्रिक्शन होता है ना घिसावट, मतलब ऐसे फ्रिक्शन, फ्रिक्शन थोड़ा सा चेंज। जब एक इंसान नौकरी कर रहा है, उसको उसके अपने अपने रीजंस है, उसको नौकरी चेंज करना है। जब भी इंसान, और ये ज्यादातर आईटी के लोग करते हैं, है ना, बीटेक वाले बहुत जल्दी कंपनी जो है ना वो चेंज करते हैं। तो जब एक कंपनी से आप चेंज करके दूसरी कंपनी में जाते हैं, जो बीच का समय होता है, तो उस समय को, उस अंतराल को फ्रिक्शनल Unemployment कहा जाता है। क्योंकि मान लो मैं, मैं कंपनी में जॉब करती थी, मैंने उस कंपनी से रिजाइन कर दिया, बिना दूसरी नौकरी का ऑफर लेटर हाथ में लिए एक कंपनी को रिजाइन कर दिया। रिजाइन करने के बाद I I am searching for another job, अब मैं दूसरी जॉब ढूंढ रही हूँ। तो जब तक मुझे वो जॉब नहीं मिलती, वो जो समय है बीच का, वो बीच में मैं क्या हूँ, बेरोजगार। उस समय को ही कहा जाता है फ्रिक्शनल Unemployment. और ऐसा फ्रिक्शनल Unemployment कहाँ सबसे ज्यादा देखा जाता है? आईटी सेक्टर में। ठीक है, नेक्स्ट, ऐच्छिक बेरोजगारी, वॉलेंटरी Unemployment. जैसे मैंने आपको एक रिक्शे वाले का एग्जांपल दिया था ना, कि ऐसा व्यक्ति जो काम करने योग्य है, वो काम कर सकता है, लेकिन उसके अपने रीजंस है जिसकी वजह से वो काम नहीं कर रहा, तो वो ऐसी बेरोजगारी कैसी कहलाती है? वॉलेंटरी। ऐसा व्यक्ति जो बाजार में प्रचलित मजदूरी पर काम करने को तैयार नहीं है। खुली या अनैच्छिक बेरोजगारी, ओपन और इनवॉलेंटरी। एक ऐसा व्यक्ति है जो काम करना चाहता है, एक ऐसा बाजार में प्रचलित मजदूरी पर काम करने को तैयार है, वो काम करना चाहता है, लेकिन फिर भी उसे काम नहीं मिल रहा है, तो उसे अनैच्छिक बेरोजगार कहा जाएगा। वो काम करना चाहता है, है ना, लेकिन उसको मिल नहीं रहा, तो वो कैसा हो गया? इनवॉलेंटरी Unemployment. बेरोजगारी के कारण क्या है? अगर हम भारत में देखें तो इसके पीछे कारण क्या-क्या है? हम जान रहे हैं कि आज भी पूरे देश में, पूरी इकोनॉमी में तीन सेक्टर है, प्राइमरी, सेकेंडरी और आपका टर्शरी।
ठीक है, तीन सेक्टर है। अगर हम इंडिपेंडेंस की बात करें, जब भारत आज़ाद नहीं हुआ था तो उससे पहले क्या था, कृषि क्षेत्र में आपके कम से कम 89% पूरी जनता, पूरी देश की जो पॉपुलेशन थी, जनसंख्या, उसका 89% क्या काम कर रहा था, प्राइमरी क्षेत्र में लगा हुआ था, कृषि क्षेत्र में और एलाइड एक्टिविटीज में। सेकेंडरी सेक्टर सेक्टर में उससे कम था, टर्शरी में और भी कम था। आज क्या है, आज भी यही है, बट ये 89% से घट करके कितना हो गया, 45% टू 50% हो गया है। तो आपके देश में 45% जनता आज भी, 45 टू 50% जनता आज भी किसमें कार्य कर रही है, कृषि क्षेत्र में। और उस कृषि क्षेत्र का पूरे देश की जो जीडीपी ग्रोथ है उसमें उसका कंट्रीब्यूशन सबसे कम है। इन तीनों क्षेत्रों में अगर कंट्रीब्यूशन देखा जाए तो सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन कौन कर रहा है, टर्शरी यानी सर्विस सेक्टर। सर्विस सेक्टर का अप्रॉक्स 60% जो है वो आपका जीडीपी में, कुल जीडीपी में कंट्रीब्यूशन जा रहा है। उसके बाद आपका सेकेंडरी सेक्टर है, फिर आपका अप्रॉक्स 17 टू 18% आपका प्राइमरी है, जो फ्लक्चुएट होता रहता है, कभी 14%, कभी 15%, कभी 19%, कभी 17%, लेकिन उसमें काम कितनी कर रही है, 50%। 50% जनता लगी हुई है और उससे आने वाली इनकम कितनी, सिर्फ और सिर्फ सिर्फ 17%। बाकी कैसे मैनेज हो रहा है? इसीलिए तो काफी क्षेत्रों में देखा जाए तो सुसाइडल केस भी बहुत होते हैं, फार्मर्स के सुसाइड केस बहुत दर्ज किए जाते हैं। उसका पीछे रीजन यही है, उसके पीछे बहुत सारे रीजन है। सबसे पहला रीजन ये है कि हमारे भारत में जो स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स हैं वो सबसे ज्यादा है, यानी ऐसे ऐसे फार्मर्स ज्यादा हैं जिनके पास उनकी खुद की जमीन ही नहीं है, वो जमीन अपनी जमीन पे नहीं खेती कर रहे हैं, वो रेंट की दूसरे से की जमीन पे खेती कर रहे हैं, अपनी सर्विस दे रहे हैं, उससे जो आय मिल रही है उनसे उनका घर चल रहा है। तो इसीलिए लैंड रिफॉर्म्स किए जा रहे हैं। और जब अपनी ही खेती पे तो उनको आय कितना मिलेगा, बहुत कम। उनको लोन नहीं मिल रहा क्योंकि उनकी खुद की लैंड नहीं है, उनके पास पेपर्स नहीं है। वो जहाँ से उधार लेते हैं वो इनफॉर्मल सेक्टर ज्यादा है, जमींदारों से ले रहे हैं, जिसकी ब्याज पे ब्याज दर वो बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ता जा रहा है। तो जब उनका इतना लोन उनके सर पे है तो वो विकास कैसे करेंगे, वो डेवलपमेंट कर ही नहीं सकते, वो उससे मिलने वाली आय को दो गुनी चार गुनी कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि रिसोर्स ही उनका नहीं है।
उनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है जिसके जिसकी वजह से उनके पास कैपिटल नहीं आता, जिससे कि वो अपना ट्रैक्टर है उसको खरीद सके, इरिगेशन फैसिलिटी अच्छी ले सके, मॉडर्न टेक्नोलॉजी का यूज कर सके। इसीलिए गैप है। तो बेरोजगारी के पीछे कहीं ना कहीं कारण ये भी है कि जो सेक्टर्स में लोग लगे हुए हैं या तो उनके पास रिसोर्सेज नहीं है, उसका विकास आगे नहीं हो रहा, या फिर जो सरकार ने योजनाएं उनके लिए बनाई है उसका बिना जानकारी, जानकारी है नहीं, with lack of awareness they are not using और not taking the benefits of government schemes. अगर हम दूसरे कारण को देखते हैं, जैसे कि इन पॉइंट्स को देखें तो जो वृद्धि की दर है वो ग्रोथ हो तो रही है लेकिन स्लो पेस में हो रही है, मिसमैच है, डिमांड एंड सप्लाई मिसमैच है। कृषि जो है वो हमारी पिछड़ी है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी यूज नहीं हो रही, उसके पीछे मैंने आपको अभी कारण बताया। सेकेंडरी सेक्टर की बात अगर करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, चाइना और इंडिया लगभग एक ही टाइम पे इंडिपेंडेंट हुआ था, उसको आजादी मिली एक दोनों देशों को लगभग सिमिलर टाइम में, लेकिन चाइना इंडिया से कहाँ से कहाँ पहुंचा, कैसे पहुंचा? उसने एक ही क्षेत्र पे सबसे ज्यादा काम किया और वो था सेकेंडरी क्षेत्र पे, क्योंकि जो जनता है, जो पॉपुलेशन है, भाई काम कौन करेगी? लेबर फोर्स, लेबर फोर्स ही तो काम करेगी ना, वर्क फोर्स ही लगेगी। और जो वर्कर्स है वो कैसे है, क्या बहुत स्किल्डफुल है, बहुत ज्यादा उनको ज्ञान है, बहुत ज्यादा पढ़े लिखे हैं, बहुत ज्यादा स्किलफुल है? नहीं, वो सेमी स्किल्ड है। लेकिन हाँ, उन्हें अगर ट्रेनिंग दिया जाए तो वो स्किलफुल हो जाएंगे, लेकिन ट्रेनिंग देने के लिए it takes time, training involves cost, लागत भी लगेगी सरकार की। तो फॉर बीइंग टाइम क्या ऑप्शन है सरकार के पास? ऐसी फैक्ट्रीज का उद्घाटन या फिर उसको ऐसी जो फैक्ट्रीज है उसका एस्टेब्लिशमेंट किया जाए जिसमें कि ये जो सेमी स्किल्ड वर्कर्स है उनके लिए एम्प्लॉयमेंट जारी हो सके, उन्हें एम्प्लॉयमेंट दिया जाए। अगर हम बात करें इन तीनों सेक्टर की तो भाई टर्शरी जो है वो जीडीपी में ज्यादा ग्रोथ दे रहा है, लेकिन जो जनता लगी है वो अप्रोक्स बाईस परसेंट है। तो यहाँ पे क्या लगी है आपकी चौबीस परसेंट, ठीक है। तो आपका जो पोटेंशियल छुपा है, अब देखो सर्विस सेक्टर में हाईली स्किल्ड लोग चाहिए, प्राइमरी में प्रॉब्लम है, इश्यूज है, क्योंकि वहां पे आप कितने भी लेबर फोर्स को लगाओगे उसका जो काम है, उसकी जो प्रोडक्टिविटी है वो निर्भर करती है नेचुरल कैलामिटी, नेचुरल फैक्टर्स पे भी करती है। अगर बाढ़ आ जाए क्या कर लोगे? टर्शरी में पहुंचने के लिए हाई स्किल्स चाहिए, हाई एजुकेशन चाहिए, पैसा चाहिए, सब कुछ चाहिए। तो स्कोप कहाँ है, पोटेंशियल कहाँ पे है? सेकेंडरी सेक्टर में।
अगर सेमी स्किल्ड लोग हैं, वर्कर्स हैं, अगर उन्हें थोड़ी सी ट्रेनिंग दिया जाए तो वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बढ़ा ले जाएंगे और हमारे देश में उत्पादन भी बढ़ेगा, रोजगार भी उत्पन्न होगा, गरीबी घटेगी। तो इसी के लिए सरकार क्या कदम लिया सरकार ने, मेक इन इंडिया, देश के खुद के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए 2014 में आया मेक इन इंडिया। इसीलिए जो एमएसएमई सेक्टर है, माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस, इसके लिए भी बहुत सारी स्कीम्स ला, लाई गई, क्योंकि इसके अंदर सबसे ज्यादा क्या है सेक्टर आपका, unorganised informal sector which carries largest number of workforce. ठीक है, इस रोजगार, इस बेरोजगार वाली जो चैप्टर है ना, इसको थोड़ा सा इंटर रिलेट करके चलना है ताकि चीजें बहुत ज्यादा समझ में आए। ये है छोटा टॉपिक, लेकिन ये इतना ब्रॉड, ये इतना पोटेंशियल वाला टॉपिक है कि इसके साथ साथ बहुत सारी चीजें इंटर रिलेटेड है। नेक्स्ट कारण है explosive population growth. Yes of course, अगर पॉपुलेशन ज्यादा होगी, डिमांड अगर बढ़ रही है, सप्लाई है ही नहीं। भाई आप ये समझो ना, रॉ मटेरियल जो आपके संसाधन है प्रकृति के, वो भी तो कम है। अगर डिमांड बढ़ रही है, पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो सप्लाई भी तो होनी चाहिए। उत्पादन होगा तभी तो रोजगार होगा। पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है लेकिन उसके अकॉर्डिंग उत्पादन नहीं बढ़ रहा है, तो ये एक, ये भी एक कारण है। पूंजी गहन तकनीकों पर अधिक बल। अब ये एक फायदा भी है, नुकसान भी है। More focuses on capital intensive companies, factories. फैक्ट्रियों में क्या किया जा रहा है, मशीन का यूज किया जा रहा है। अगर मशीनों का यूज इतना होगा तो लेबर फोर्स का क्या होगा, उन्हें तो नौकरी मिलेगी नहीं, वर्कर्स को हटा दिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं अगर मशीन का, टेक्नोलॉजी का यूज करना बेहतर है, वो फायदेमंद है, तो वो नुकसानदायक भी है। उसका सबसे बड़ा नुकसान यही है कि लेबर इंटेंसिव नहीं हो रहा है, लेबर की छटनी हो रही है, ये भी एक कारण है। त्रुटिपूर्ण शिक्षा प्रणाली, डिफेक्टिव एजुकेशन सिस्टम। हमने कहा कि अगर देश की, अगर जो विकसित देश को देखा जाए, डेवलप्ड कंट्रीज को देखा जाए, तो वहां पे कौन सा सेक्टर सबसे प्रबल है? Service sector. सर्विस सेक्टर वो सेक्टर है जहां पे हाईली स्किल्ड फुल पीपल लगे हुए हैं, पढ़े लिखे, मोर टेक्नोलॉजी टेक्नोक्रेट पीपल है, टेक्नोलॉजी बेस्ड सेक्टर है जो आगे की तरफ बढ़ रहा है, तकनीकी का यूज हो रहा है, तरक्की का यूज हो रहा है। लेकिन ऐसे सेक्टर में, इस टर्शरी सेक्टर में क्या चाहिए?
अपडेशन इन एजुकेशन सिस्टम, जो यहाँ के लोग एजुकेशन ले रहे हैं, जो एजुकेशन सिस्टम है, जो अप्रोच पढ़ाई जा रही है, क्या वो वाकई टेक्नोलॉजी से अपडेट है, उसके साथ लिंक है, सिंक बन रहा है? कोई नहीं बन रहा है। अगर हम भारत में देखें तो हमारे यहाँ टेक्नोलॉजी का, अगर एनसीईआरटी उठा के देखो तो वहाँ टेक्नोलॉजी का अपडेशन ही नहीं है। अगर Economics की भी बात करें ना, तो जैसे जैसे हर, हर एक सब्जेक्ट में जो भी चेंजेस आते हैं, अगर जैसे Economics में हर एक चैप्टर में चेंजेस है, क्या वो सारे चेंजेस एनसीईआरटी में हर साल होता है? होना चाहिए ना। अगर मैक्रो Economics में इतनी मेहनत स्कूल में कर, कर ली जाए तो सोचो जो फर्स्ट ईयर का बच्चा है, सेकंड ईयर का बच्चा है, या फिर आप जो एंट्रेंस दे रहे हो, आपके लिए कितना आसान होगा। आप पिछले साल की एनसीईआरटी उठा के देखोगे ट्वेल्थ की, तो उसमें आपको नई चीज मिलेगी, बजट भी मिल जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। तो कहीं ना कहीं हम फेल है ना। हमारे यहाँ फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो पढ़ाया जा रहा है, क्या साइंस एंड टेक्नोलॉजी का अलग से कोई बुक है? क्या वो हर साल एनसीईआरटी अपडेट होती है? नहीं होती। हमारे यहाँ थियोरेटिकल बहुत सारी चीजें हैं, क्या प्रैक्टिकली उसका इम्प्लीकेशन कैसे होगा, उसका एप्लीकेशन यूजेस क्या है, क्या उसकी ट्रेनिंग बच्चों को दी जाती है स्कूल्स में? नहीं दी जाती। जब वो सारी सुविधाएँ, वो रिसर्च, हमारे यहाँ रिसर्च पे बहुत कम पैसा लगता है। अगर हमारे यहाँ रिसर्च नहीं होगा, हमारे यहाँ जो सिलेबस है वो अपडेट नहीं होगा, तो हम कैसे बाहर इंटरनेशनल पे बीट करेंगे कंपटीशन? हम कर ही नहीं पाएँगे, क्योंकि सर्विस सेक्टर में आप सर्विस किसको बेच रहे हो? सर्विस बेचने के लिए भी तो आपको ग्राहक चाहिए। वो ग्राहक कौन होंगे? जो यूज करना जानता होगा। वो जो कस्टमर है वो आपके देश में नहीं है, क्योंकि वो उतने जागरूक ही नहीं है। अगर विदेश की मार्केट को पकड़े, चाइना ने मैन्युफैक्चरिंग से पूरे देश विदेश को लिया, इवन टेक्नोलॉजी से भी, उसने टेक्नोलॉजी में आर एन डी में जहाँ हमारा वन टू परसेंट भी नहीं खर्च होता, वो लोग कितना बारह बारह तेरह तेरह परसेंट यूज करते हैं, टोटल पैसा निवेश करते हैं रिसर्च में, ताकि इन्वेंशन आ सके, नई चीजों का विकास हो सके। भारत में ऐसा है नहीं, किया जा रहा है, इनिशिएटिव ले रहे हैं, लेकिन जो है कमी वो कमी है। अगर आप टेक्नोलॉजी से अपडेटेड नहीं रहेंगे तो वो प्रोडक्शन में यूज नहीं होगा, वो यूज नहीं होगा, मेक इन इंडिया का जो कंसेप्ट है वो फेल हो जाएगा। क्योंकि भाई उत्पादन करने से, करने के बाद आपको क्या चाहिए? You need a market to sell, sell your product. और वो मार्केट सिर्फ नेशनल की नहीं, इंटरनेशनल भी चाहिए। इंटरनेशनल में अमेरिका वाले को आप कैसे सामान बेचोगे उसके कस्टमर को, जब आपके प्रोडक्ट में वो टेक्नोक्रेट के जो फीचर्स हैं वो अपडेटेड होने चाहिए।
तो वो अपडेटेड ही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हमारे यहाँ पे जो सिस्टम चला आ रहा है उसी में कमी है। तो अगर स्कूल स्कूल का जो सिस्टम है, जो एजुकेशन सिलेबस है, जो करिकुलम है, अगर उसको अपडेट किया जाए तो भी हमारी बेरोजगारी की समस्या काफी हद तक खत्म हो सकती है। तब हमारी सरकार टर्शरी सेक्टर में पोटेंशियल वर्कर्स, ये जो पॉपुलेशन का कंट्रीब्यूशन है, इसको बढ़ा सकती है। ठीक है, यहाँ पे वही आ गया slow growth of tertiary sector, tertiary sector की ग्रोथ जो है वो स्लो है। फिर उसके बाद रीजनल डिस्पैरिटीज बहुत है, ये थोड़ा पॉलिटिकल चल जाता है, है ना। जो केंद्र में सरकार, कई बार ऐसा फेवरिज्म देखने को मिलता है, रीजनल डिस्पैरिटी को देखने को मिलता है। कुछ इनिशिएटिव कुछ स्टेट्स में लिए गए हैं, कुछ इनिशिएटिव कुछ स्टेट्स में नहीं है। क्यों नहीं है? जहाँ पे जो केंद्र सरकार है, जो बीजेपी है, अगर जितने भी बीजेपी वाले स्टेट्स देखने को मिलेंगे तो वहां पे वो इनिशिएटिव लागू है, लेकिन जो नो नॉन बीजेपी स्टेट्स है वहां पे वो इनिशिएटिव्स की प्रोग्रेस कहीं ना कहीं रुकी हुई है। तो ये किसकी कमी है? लैक ऑफ गवर्नेंस। उस लैक ऑफ गवर्नेंस से रीजनल डिस्पैरिटीज उत्पन्न होती है, जिसकी वजह से बेरोजगारी को और भी ज्यादा बढ़ावा मिलता है। ये भी एक कारण है बेरोजगारी का। ठीक है, तो ये सारे कारण थे। उसके बाद आपका आता है प्रभाव। यस ऑफ कोर्स, अगर आपके यहाँ unemployment रहेगा, बेरोजगारी रहेगी, तो क्या क्या होगा? गरीबी उत्पन्न होगी, अपराध होंगे, अशिक्षा का फैलाव होगा, क्योंकि जब पैसे ही नहीं है तो आप अपने बच्चों को क्या पढ़ाओगे? स्कूल ही नहीं भेज पाओगे। अगर बच्चा स्कूल नहीं जाएगा तो उसका माइंड किस तरफ जाएगा? क्राइम की तरफ। उसको क्राइम करने की तरफ वो ज्यादा प्रोत्साहित होगा। विकास में कमी होगी, कोई पूंजी निर्माण नहीं होगा, कोई निवेश नहीं होगा। अगर बेरोजगार रहोगे तो आप भैया आगे तरक्की ही नहीं करोगे, बिजनेस करने का ही नहीं सोचोगे, है ना। तो भाई कैपिटल जो फॉर्मेशन है वो नहीं होगा। उत्पादन कैसे बढ़ेगा जब बेरोजगारी है, रोजगार ही नहीं है, कोई उत्पादन ही नहीं हो रहा है। इसका मतलब जब कोई उत्पादन ही नहीं हो रहा है, कोई कंपनी ही नहीं एग्जिस्टेंस में है, तो भाई कैपिटल फॉर्मेशन होगा ही नहीं। कैपिटल फॉर्मेशन कैसे होता है? पूंजी पे पूंजी कैसे बनती है? जो आपने पैसा कमाया, अगर आप उसे निवेश करोगे, फिर से उत्पादन स्केल बढ़ेगा, फिर से रोजगार होगा। लेकिन ये सारी समस्या हो ही नहीं रही, ये सारी जो प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन है वो नहीं हो रहा है। ठीक है, चलिए अब आते हैं प्रश्न की तरफ। बस एक सिंगल एक छोटे से इस कम टाइम में मेरी बस यही स्ट्रैटेजी थी कि थोड़ा सा उसकी थ्योरी पोर्शन देख लिया जाए, ताकि उसके बेस पे जितने एमसीक्यूज हैं वो हम सॉल्व कर लें। तो unemployment के मैंने आपको बता दिया है, कुछ स्टैटिक पोर्शन है जहां से आपका एमसीक्यू बन सकता है। एक तो करंट अपडेट जो होगा, जो दर निकली है उसका देख सकते हो। दूसरा आपका उसके कुछ बेसिक चीजें हैं, जैसे कि पहला प्रश्न देखते हैं, if a person is ready to work at the prevailing wage rate in the market but he is unable to find the work, then what type of unemployment would be और वुड इट बी कॉल्ड। अगर कोई मजदूर है, वो मजदूरी करना चाहता है लेकिन बाजार में उसके पास काम नहीं है, तो वो कैसा उसको कहा जाएगा? स्वैच्छिक बेरोजगारी, अनैच्छिक बेरोजगारी, मौसमी बेरोजगारी या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या है आपका? अनैच्छिक। वो काम करना चाहता है लेकिन उसको काम नहीं मिल रहा है। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? Employed and unemployment ratio is an indicator which is used for analyzing the employment situation in the economy. नियोजित बेरोजगार का जो अनुपात है, यानी कि जितने लोग एम्प्लॉयड है जो काम कर रहे हैं और जितने, ये वाला बात कह रहा है वो एम्प्लॉयड एंड unemployment का जो रेशियो है वो ये बताता है कि भाई इतने टोटल लोग एम्प्लॉयमेंट है, इतने unemployment है, ये इंडिकेटर है, बेस्ट इंडिकेटर है। Second statement, worker population ratio, यानी कि कुल जनसंख्या आपके नीचे आ जाएगी, कुल जनसंख्या में से कितने लोग हैं जो काम, जो एक्चुअल में काम कर रहे हैं। It is an indicator which is used for analysing the employment situation in the country. Third statement है unemployment, जस्ट इस पहली वाली स्टेटमेंट का अपोजिट है। Unemployment and employed is an indicator which is used for analyzing the employment situation in the country. And last, second and third is correct. तो करेक्ट आंसर क्या है, करेक्ट स्टेटमेंट क्या है? बी। अभी बताया था ना, वर्कफोर्स। भारत में या किसी भी देश की जो बेस्ट इंडिकेटर होता है वो क्या इंडिकेटर होता है कि भाई टोटल जनसंख्या है आपकी, टोटल जनसंख्या में एक्चुअली लोग इतने काम कर रहे हैं, यही एक है जो इकोनॉमिक ग्रोथ को दर्शा रहा है। ठीक है, तो ये एनालाइज करता है एम्प्लॉय किसको, पूरे देश की इकोनॉमी को, उस एम्प्लॉयमेंट सिचुएशन को कि जिसमें आपकी वर्कफोर्स लगी हुई है। नेक्स्ट प्रश्न है, what type of unemployment is found in India? Structural unemployment, seasonal unemployment, disguise unemployment and all of the above. तो भाई सारा ही देखा जाता है, सारा ही पाया जाता है, लेकिन अगर हम कंपेयर करें तो सबसे इंपॉर्टेंट हमारा कैसा unemployment है जो ज्यादा मुख्य रूप से देखा जाता है वो है आपका स्ट्रक्चरल। ठीक है, इस तरीके के आंसर में आपका स्ट्रक्चरल unemployment होगा।
Which type of unemployment has the marginal productivity of the worker is zero? Marginal productivity मतलब एक अगर आप एक्स्ट्रा एम्प्लॉयमेंट उसमें जोड़ते हैं, उस कार्य में जोड़ रहे हैं, जो भी उत्पादन हो रहा है, जो एडिशनल वर्कर है उसकी प्रोडक्टिविटी जीरो है। ऐसा किस प्रकार में है बेरोजगारी के? ऑप्शन ए प्रच्छन्न बेरोजगारी, ऑप्शन बी अनैच्छिक बेरोजगारी, ऑप्शन सी मौसमी बेरोजगारी, ऑप्शन डी संरचनात्मक बेरोजगारी। तो correct answer is, correct answer is प्रच्छन्न बेरोजगारी। मैंने डिस्कस किया था आपसे। जो डिस्गाइज्ड एग्रीकल्चर होता है, डिस्गाइज्ड होता है, डिस्गाइज्ड unemployment होता है, ये आपका एग्रीकल्चर सेक्टर में देखा जाता है, कृषि क्षेत्र में देखा जाता है, जहां पे दो लोगों का काम चार लोग कर रहे हैं। तो जो एक्स्ट्रा दो लोग हैं, जो मार्जिनल है, वो दो वर्कफोर्स, उनकी प्रोडक्टिविटी जीरो है। अगर वो हट भी जाए तो उत्पादन का स्केल में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what type of unemployment is found in the developed countries? जो डेवलप्ड कंट्रीज है वहां पे कौन सा देखा जाता है? वहां पे इनवॉलेंटरी, वॉलेंटरी, स्ट्रक्चरल, डिस्गाइज्ड। वहां पे ज्यादातर जो होता है ना वो वॉलेंटरी होता है, काम है लेकिन नहीं करना चाह रहे हैं, ठीक है। प्रच्छन्न और स्ट्रक्चरल नहीं देखा जाता है। नेक्स्ट है, what type of unemployment is found in the agriculture sector of India? Bharat में एग्रीकल्चर सेक्टर में कौन सी बेरोजगारी का प्रकार देखा जाता है? Disguised unemployment, voluntary unemployment, frictional unemployment या फिर नन ऑफ दिस। तो करेक्ट आंसर इज प्रच्छन्न। प्रच्छन्न बेरोजगारी इसका याद रखना सीधा से फंडा है, कृषि क्षेत्र में है। दूसरा, इसकी जो सीमांत उप-, उत्पादकता है या फिर मार्जिनल प्रोडक्टिविटी है वो कैसी है? जीरो है। बस दो तीन घूम कर देगा क्वेश्चन, आपका सही आंसर क्या होगा? प्रच्छन्न बेरोजगारी, प्रोडक्टिविटी इज जीरो। नेक्स्ट प्रश्न, cyclical and frictional unemployment are found in less developed and developing countries, both developing countries, developed countries, less developed countries. तो करेक्ट आंसर क्या है? डेवलप्ड। डेवलप्ड नेशन में क्या होता है ना, प्रोडक्शन डिमांड बदलती रहती है, मतलब कस्टमर हमेशा ऐसे प्रोडक्ट को यूज करना चाहता है जिसमें फीचर्स में एडिशन हो, हर चीज वो नई हो। टेक्नोक्रेट टेक्नोलॉजी की तरफ भागते हैं वहां के जो कस्टमर है, जो डिमांड है वो मोर टेक्नोलॉजी की तरफ चलती है।
आप ये समझो कि अगर उनका फाइव जी चल रहा है तो हमारा यहाँ थ्री जी चल रहा होगा, ये डिफरेंस होता है। तो भाई वहाँ पे कैसी बेरोजगारी होगी? वहाँ पे साइक्लिकल होगी, एक ऐसा साइकिल जब बूम करेगा ट्रेड साइकिल, क्यों बूम करेगा? कंज्यूमर डिमांड कर रहे हैं, लेकिन बहुत जल्दी चीज ना पुरानी हो जाती है। हमारे यहाँ कोई नई टेक्नोलॉजी आती है तो उसको बहुत समय तक उसका जो है वो वर्क, जो पीरियड है, जो लाइफ लाइन है ना, लाइफ उसका पीरियड है, वो चलता रहता है। लेकिन वहाँ ऐसा नहीं है। विकास जो विकसित देश है, जो डेवलप्ड कंट्रीज है, अमेरिका में कोई प्रोडक्शन आता है, कोई प्रोडक्ट आता है, वो बहुत जल्दी पुराना हो जाता है। हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। तो वहाँ पे जल्दी पुराना होगा तो वहाँ का जो बिजनेस है उसकी डिमांड ही नहीं होगी, तो उसका जो ट्रेड है वो बूम से कैसे नीचे जाएगा? वो नीचे चला जाएगा। जब वो नीचे जाएगा, साइकिल नीचे होगा तो प्रोडक्शन लेवल नीचे गिरेगा, unemployment बढ़ेगा। तो ऐसे बेरोजगारी कहाँ पाई जाएगी? डेवलप्ड कंट्रीज में। क्यों क्यों पाई जाएगी? क्योंकि वहाँ पे चेंजेस है, मोर टेक्नोक्रेट प्रोडक्ट्स का डिमांड है। ठीक है, उसके बाद आपका आता है what is the right formula to know the unemployment rate. बेरोजगारी दर को कैसे आंका जाता है, कैसे मेजर किया जाता है? ऑप्शन ए, बेरोजगारों की बेरोजगारों की कुल संख्या डिवाइडेड कुल श्रम बल into hundred, total number of unemployed divided by total labour force into hundred, total labour force divided by total number of unemployed into hundred, total number, C option को देखो, total number of unemployed divided by total labour force into into thousand, thousand तो कभी नहीं होगा, फाइट रहेगी इन्हीं दोनों में। सबसे पहला जो ऑप्शन है that is correct, total number of unemployed divided total labour force. ठीक है, क्योंकि लेबर फोर्स में दो चीजें आती हैं, वो लोग जो काम करना चाहते हैं प्लस वो लोग जिनके पास नौकरी नहीं है, तो उसमें से आप उनको ऊपर किसको रख लेंगे? अनएम्प्लॉयड, जो बेरोजगार है, divided total labour force. Who are counted in the labour force of a country. किसी देश की श्रम शक्ति में किसे गिना जाता है, किस वर्किंग ग्रुप, किस एज ग्रुप को? ये देखो, जो वर्किंग ग्रुप है जनसंख्या का, वो कौन सी एज वाला है? Number one, population of 18 to 60 years of age. Option B, population of 15 to 65 years of age. Option C, population of 18 to 65 years of age. Option D, population of 21 to 62 years of age. So correct answer is B. 15 से नीचे आपका चाइल्ड लेबर में आ जाएगा जो इलीगल है। 65 से आपके सीनियर सिटीजन शुरू हो जाते हैं। तो यानी कि जो आपका वर्किंग जो लेबर फोर्स आएगा वो किसके बीच में, कौन सी एज ग्रुप है? 15 टू 65।
ये आपका इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन था, छोटा टॉपिक था, इससे जो क्वेश्चंस बनने थे वो आपके आसान लेवल के बनेंगे, बस वहां पे थोड़ा सा ट्विस्ट होगा, उसको आपको याद रखना है। वो अगर बेसिक चीजें टाइप से ही पूछेगा, जनरली क्वेश्चन जो आएगा वो टाइप्स ऑफ unemployment से आएगा, ठीक है। नेक्स्ट मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ जो थोड़ा कंसेप्चुअल ज्यादा होगा, जिसमें अपडेशन ज्यादा होगा, ठीक है। अगर यहाँ तक कोई भी डाउट अगर आता है तो कमेंट बॉक्स में आप अपना डाउट लिख सकते हैं। Till then, thank you.